आप चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी और वो यह है कि जो भी आप application यूज करें और यूज करें यूज करें या कोई GitHub की यूज करें यूज करें। डेम फॉपस के लिए पर पहले उसको समझ लो कि वह application बोल क्या रही है यहां पर आप लोग इन भी कर सकते हो लॉग आउट भी कर सकते हो यह एपलिकेशन बहुत अमेजिंग अपलिकेशन है अब आपकर आपको आपको उसको रून करना है तो आपको अबिसली इन्होंने बता रखा है किस सरी केचा आप ऐस अपलिकेशन अपलिकेशन ने देखा है कर सकते हैं अब कैसे मिलेगा अब देखे यहां पर यह सारी चीज आपको सबसे पहले रीड करनी पड़ेगी ठीक है ना तो पहले मैं इसका साथ के साथ आपको कोड भी खोल के दिखा देती हूं हमेशे ध्यान रखना जब भी आपको यह आपको अपलिकेशन खोल रहे तो बहुत सारे folders होते हैं कई बार काफी students मुझे बोल चुके हैं या developers मुझे बोल चुके हैं कि code बहुत बड़ा होता है तो हम उसमें से bugs कैसे find out करें किस तरीके से bugs find out हो सकते हैं क्या उसका medium रहेगा तो सारी lines में कभी भी bugs नहीं होते बग्स वहाँ पर होते हैं जहां पर actual में कोई input field है कोई URL है कोई session है कोई भी ऐसी चीज़े जिसकी वज़े से वहाँ पर bugs show हो सकते हैं तो हमें वही points को point out करना रहता है